हाई फेंज वेलकम तो माई चैनल टेली ऑनलाइन क्लास आज के वीडियो में मैं आपके लिए लेके आई हूँ आपकी बहुत बड़ी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर मैंने अपनी GST R2A डाउनलोड की हुई है पोर्टल से GST के पोर्टल से सबसे ज्यादा क्लाइन्स को क्या प्रॉब्लम आती है कि उनका बहुत ज्यादा टाइम कंज्यूम होता है जब उनको अपनी GST R2 रिकनसाइल करनी होती है वो अपना GST के पोर्टल से डाउनलोड करते हैं GST R2A और उसके बाद उसको रिकनसाइल करना होता है अपनी अगर बहुत सही ट्रांजेक्शन है तो बहुत टाइम लेती है और करेक्शन भी उसमें मतलब मिस्टेक होने के चांसे भी बहुत ज्यादा रहते हैं तो उसी के लिए मैं आज आपको एक सॉफ्ट्वेर बताने वाली हूँ जो की GST R2A कर जो रिकनसीलेशन है विदिन 10 मिन में वो कर देता है और इससे भी कम टाइम लगता है आपको कुछ भी इसमें करना नहीं है सिरफ आपको फाइल से इंपोर्ट करनी है और आपका जो रिकनसीलेशन है वो बहुत ही जल्दी हो जाता है तो एक बार मैं आपको वो सॉफ्ट्वेर का यूज करके बतारी हूँ कि आप कैसे उसको विदिन सम मिनिट्स आप सारा कुछ रिकनसाइल कर सकते हैं और उसके बाद अगर आप वो सॉफ्ट्वेर लेना चाहते होंगे तो मेरी डिस्क्रिप्शन में मैंने सारी चीज़े मेंचन की हुई है जो भी पार्टनर कंपनी है जो ये सॉफ्ट्वेर सेल कर इसका जो सॉफ्टर के बारे में मैं बात कर रही हूं इसका एक्चुल कॉस्ट है वो 3,000 रुपीज है ये आपके लिए लाइफटाइम के लिए भी रहेगा और वन येर का सपोर्ट आपको कंपनी प्रोवाइड करेगी वन येर तक आपको जो भी प्रॉब्लम आएगी GSTR 2A रिकंसिलेशन करना है तो आपको कैसे करना है कोई भी सॉफ्टर अगर आप यूज करते हैं रिकंसिलेशन के लिए तो आपको कैसे उसका प्रोसेस करना होता है और जिनको बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है उनको भी थोड़ा सा पता चल जाएगा कि हम कैसे अपनी GSTR 2A क अपन किया हुए है जिसको मैंने अपने GST के पोडल से डाउनलोड किया हुए है ऐग उसके बार एक और मैंने Excel की फाई अपने उफन करके रखी हुई है जिस फाईल में मेरे पास यहां पर मेरी books of accounts है सारा कुछ मैंने अपनी सारी purchases का जो record रखा हुआ है ये सारा मैंने यहाँ पर अपने पास export करके excel sheet पर रखा हुआ है ये मैंने export किया कहां से है ये मैंने export किया है tally से अगर आप tally software use करते हैं तो tally software तो बहुत जादा आपको help करता है reports बनाने में तो आपको क्या करना होता है आपको tally में और तो कोई भी type के आपको invoices की जरूरत नहीं होती है purchases के reconciliation के लिए आपको सिरफ यहाँ पे अपना जो statutory reports में GSTR2 में आके आपको यहाँ पे अपना जो भी period के लिए आपको reconcile करना है तो आप यहाँ पे period ले लेते हो अभी तो मैं पूरा financial year ही ले रही हूँ बट मैंने एक ही month में की हुई है जो transactions की हुई है और यहाँ पे आप देख सकते हैं B2B invoices मेरे पास यहाँ पे आया हुआ है यहाँ पे आप देखेंगे B2B invoices and यह जो invoice है B2B invoices मेरे site transaction चो हो रही है and हम यहाँ पे press कर देते है app file invoice wise जब आप यहाँ पे click करते हैं तो यह पूरा आपके पास details आ जाती है and इस file को आप directly export कर लेते हो excel sheet में यहाँ से export पे आपको click करना होता है and यहाँ पे format में आप excel ले लेते हैं तो आपका यह पूरा excel sheet में वैसे ही आजाएगा जैसा कि मैं यहाँ पे open कर रही हूँ यह देखे जैसे कि आप यह sheet मेरी यहाँ पर देख रही हैं तो हमें क्या करना है यह तो normal सी चीज है इतना तो आपको करना ही पड़ेगा कि आपको GST के portal पे जाके अपनी GST R2A डाउनलोड करनी है and आपकी जो भी books of accounts हैं आपने वहाँ से उसको export करके excel की sheet पे लेके आना है अब उसके बाद यहाँ से हमारा मुश्किल जो काम है वो हमारा difficult work यहाँ से start हो जाता है MTS Solutions है company जो की यह software में deal करती है and वही आपको completely support भी देगी and आपको demo भी provide करेगी and जो भी आपके doubts होंगे वो भी सब कुछ clear करेगी बट मैं आपको इबर करके दिखाती हूं कि कैसे आप इसमें reconciliation जल्दी से कर सकते हैं तो आपको क्या करना है ना यहां पर आपको आना है GST R2 A reconciliation यहां पर जब हम क्लिक करती है तो क्लिक करने के बाद सबसे पहला वारा जो हमारा tab आ रहा है वो आ रहा है As Per Government Portal and नीचे आपको बहुत सारी यहां पर utilities मिली हुई है Import Axel File Government Portal Import Axel File Clear Text अगर आपने Clear Text से फाइल बनाई है या आपने Computex से डाउनलोड की है आपने Excel File Compute Office से की है तो आप सभी तरह से जहां से भी आपके जिस भी format में आपके पास है वहां से आप इसको इंपोर्ट कर सकते है अभी मैंने Axel File Government Portal की जो है वो मेरी Excel File यहां से में इसको इंपोर्ट करती हूं इंपोर्ट पे मैं यहां पे जब क्लिक करूंगी तो मेरे पास यह फाइल है जो मैं आपको आपको आपन करके Excel Sheet में दिखाई थी वो मैंने डेस्टॉप पे रखी हुई है Demo Version के नाम से मेरे पास यहां पे बनी हुई है तो यहां पे Format & Testing के अंदर मेरी जो फाइल है वो यह वली फाइल है यहां पे आप देख सकते है GST Portal यह मेरे पास यहां पे उपन हो रखी है यहां पे हम इसको करते हैं OK तो आप देखेंगे यहां पे जो मेरा Government Portal जो मेरा GST के Portal से मैंने इंपोर्ट किया था वो मेरी जो फाइल है उसको में इंपोर्ट करें यहां पे जो मैं Excel की Sheet पे मैंने डाउनलोड किया था तो यहां पे आप रेखेंगे जो आपको Sheet का पूछता है वो आपको 2 Sheet यहां पे by default दिखाता है अगर आपकी Sheets डाउनलोड करते हुए आगे पिछे होगी होंगी तो आप उनको यहां पे Reset भी कर सकते हो अदर्वाइस तो default जो रहता है वो second page भी रहता है Sheet भी रहता है तो आप यहां पे इसको directly OK कर लेते हो and आप देखेंगे यहां पे जो भी मैंने सारा का सारा Excel Sheet पे अभी आपको अपना GST Portal की जो GST R2 दिखाया था वो मैंने यहां पे completely इसको import कर लिया है अब आपको क्या करना है as per books record as per books record में आपको क्या करना है यहां पे आपको दुबारा से अपनी फाइल को import करना है कौनसी फाइल को जो आपने books अपनी बनाई हुई है जिससे अपने reconcile करना है क्योंकि आप अपना GST की पोर्टल से जो download किया है वो तो आप कर चुके हो import अब आपको अपनी books का जो record है वो आपको import करना है तो मैंने tally format में यह tally की format में मेरे पास है अगर आपको यहाँ पे import excel file books record अगर आपको कोई other format में है तो वो भी यहाँ से import हो जाएगा अगर आप tally में करते हैं तो other format से भी अगर आप करना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं अगर आपको और software के through करना चाहते हैं तो उसके लिए भी यहाँ पे वो customization आपको करके दे देते हैं आप customize करवा कि यहाँ पे tool बनवा सकते हो अपने लिए और यहाँ पे import excel file tally format में अभी click करते हूँ तो मैं अपनी file को यहाँ पे tally books यह मेरी books हैं जिस पे मैंने अपना सारा books of record है वो मैंने सारा बनाया हुआ है यह मेरी पार target sheet 1 देता है तो यह sheet 1 पे ही सबसे पहले होता है तो इसको भी आपने directly okay करना है आप यहाँ पे देखेंगे कि आपका यह पूरा जो मेरा books का record है वो सारा यहाँ पे आ चुक है चाहिए आपके पास यहाँ 15-16 thousand invoices जितना भी heavy data आपका होगा वो सारा कुछ इसको within minutes यहाँ पे लेके आ जाएगा अब आपको कुछ निकरना सिरफ आपने दोनों चीज़ें यहाँ पे इंपोर्ट की है और यहाँ पे आप क्लिक करेंगे GSTR 2A reconciliation result तो यहाँ पे क्लिक करते ही आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यह जो सारी मेरी transactions है यहाँ पे मेरा result आ चुक है मेरा reconciliation हो चुक है मुझे यहाँ पे कुछ निकरना आप last में आके देखेंगे result आप देख रहे हैं कौन-कौन से invoices हैं जो आपके match हो चुके हैं कौन-कौन से invoices हैं जिनमें CGST, SGST कोई भी taxation difference है कौन सी ऐसे चीज़े हैं जो documents में आपके पास books में हैं या फिर portal में हैं दोनों में से किसी में नहीं हैं तो वह आपको सारी चीज़े यहाँ पे available है आप देख सकते हैं यह देखें आप यहाँ पे आएंगे तो यह सारी आपकी वह ट्रांसर्जशन हैं जो आपकी match होई हैं या match नहीं होई हैं यहां पे आप देख सकते हैं, सारा आपको result मिल जाएगा आप देखेंगे कि इतना बड़ा data था है अगर मैं यहां पे reconcile करेंगे हूँ तो मैं बहुत जल्दी से कर पा रहे हूँ मेरा time consume नहीं हो रहा है otherwise आप एक है कि invoice करके match करेंगे और सब कुछ match करना बहुत ज़्यादा time consuming होता है यहां पे एक चीज मैं आपको इस software का एक specification आपको करना चाहूंगी आप normally देखते होंगे कि अगर आप कोई भी reconciliation software का use करते हैं तो क्या होता है कि वो बिल्कुल same जो number होता है जो बिल्कुल same invoice number होता है उसको ही match करता है जैसे कि आप यहां पे देख सकते हैं यहां पे मेरा यह invoice है 249 यह invoice number है तो आप यहां पे देखेंगे मेरी books of जो accounts है जिसमें मैंने record रखा हूँ है उसमें मैंने invoice number लिखा हूँ है 249 जो portal पे चड़ा हूँ है वो पूरा format के साथ चड़ा है जो invoice का format है वो पूरा चड़ा हूँ है ठीक है लेकिन इस वाली invoice में जो problem है वो क्या है यह मेरी taxation की problem है difference in SGST, CGST amount यहां पे मेरे पास problem है तो यहां आप देख सकते हैं जैसे कि यहां पे हम आते हैं इस invoice में यहां पे problem क्या है कि मेरा जो government portal है उसके according यहां पर मेरी जो books में record चड़ा है वो 26200 चड़ा है और यहां पे CGST, SGST जो है वो 26100 है यहां पे आप देख सकते हैं न government portal पे यहां पे आपका change है तो इस वज़े से यह वाला invoice जो है वो match नहीं कर रहा है otherwise यह invoice का कोई issue नहीं है अगर आप यहां पे invoice number जो डालते हो वो आप अगर अलग-अलग भी डालते हो जैसे यहां पे 249 मेरा invoice number है मैंने पूरा format नहीं डाला है और यहां पे इन्होंने पूरा format से ही एंटर किया हुआ है तो यह इसको match करेगा जैसे कि चलिए आप यह बाले invoice देखे 626 वीके एंड कंपनी 626 यह invoice है मैंने क्या किया अपनी जो बुक्स जो मैंने बनाई है उसमें मैंने invoice number सिरफ 626 लिखा है यहां पे जो पोर्टल पे चड़ा है वो पूरा format चड़ा है तो यहां पे आप देखेंगे यह इसको match कर रहे है अदर्वाइस अगर कोई और software पे अगर आप reconcile करते हैं तो वो इस चीज को unmatch करता है वो इसको match नहीं करता वो कहते है कि पूरा invoice format बिल्कुल as it is होना चाहिए तभी match करेगा अदर्वाइस नहीं करेगा लेकिन इस software में ऐसा कुछ नहीं है अगर आपके invoice का कुछ numbers भी match होते हैं तो वो उसको match कर लेते हैं अगर आपका यहां पर आपनी books record में अपना पूरा format से किया हुआ है लेकिन यहां पर आपके जो government portal है वहां पर हाफ ही चड़ा हुआ है या बिल्कुल सिरफ invoice number ही एंटर हो रहा है तो भी इसमें matching हो जाएगा जैसा कि आप यहां देख रहे हैं मैंने अपनी books का जो record बनाया है उसमें मैंने 6340 पूरा format लिखा हुआ है यहां पर मेरा government के portal पर जो चड़ा है उस सिरफ 634 invoice number चड़ा है और यह इसको match कर रहे हैं तो आइ तिंक आप यहां पर समझ पा रहे होंगे कि आपको जो जो चीजें जो जो cases हमें यहां पर यूज होते हैं जो प्रॉबलम्स आती है उन सब प्रॉबलम का जो यहां solution आप देख पा रहे है रिजल्ट आपको इहां पर दिखाई देरा है कि कौन कौन सी transactions है जो आपक को देख सकते हैं, अब उसके बाद ये आपकी एक reconciliation file है, आपकी एक proper reconciliation बन चुकी है, GSTR2A की, किसी भी particular month की आप reconciliation करते हैं, और उसके बाद अगर आप इसको export करना चाहते हैं, as a proof की भई मेरे पास record होना चाहिए, कि मैंने ये reconciliation बनाया है, तो आप यहाँ पे इसको export excel करके, यहाँ पे save कर सकते हैं, किसी भी नाम से, ओकी, suppose मैंने यहाँ पे ले लिया, reconciliation file, reconciliation file के नाम से, मैंने यहाँ पे एक file बना ली है, और इसको कर लिया है, save, तो आप देखेंगे, please keep patience, up to generated excel file, और आप देखेंगे, यहाँ पे मेरी excel file हो जाएगी, जो open यहाँ पे already हो चुकी है, यह मेरी reconciliation file है, और आप देखेंगे, यह सारा कुछ मेरा आचुका है, party wise summary आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, कि यह मेरा एक party wise summary है, जिसको यह party wise summary बना रहे है, जिसमें मैं एक एक party कर देख पा रहे हूँ, और आप देखेंगे, यहाँ पे अलग-लग columns बन रहे हैं, as per books record, as per government portal, सब कुछ मेरा को यहाँ पे शो कर रहे हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं, और इसकी आपको यहाँ पे taxable value भी शो हो जाएगी, और उसके बाद आप यहाँ देख रहे हैं, last में आपको यह भी दिखेगा कि किस party के कितने invoices थी, कितने उसमें से match हो चुके हैं, कितने बिल एंटर हुए हैं, उसमें से कितने माच होए हैं, कितने उमें difference हैं, तो यह आपका बहुत जादा important है, जो आप इसमें कर सकते हो, solve कर सकते हो, और उसके बाद एक और चीज़ में बताना चाहोंगे आपको, अगर आपको किसी भी specific party का आपको निकालना हैं, suppose मेरे owner ने बोला कि यहाँ पर BKN Company या कोई भी राजवन स्टोर जो है, इस party के सारे invoices निकालो, देखो इसने कितने invoices एंटर किया और कितने हमारे match होगे हैं, तभी हम इसमें tax की payment करेंगे, तो आप यहाँ पर एक particular GSTN number wise या फिर उसकी party के name wise यहाँ पर सर्च कर सकते हो, suppose मैंने यहाँ पर लिखा राजवन स्टोर के नाम से मैंने यहाँ पर बनाया, तो राजवन स्टोर जब मैंने यहाँ पर बनाया तो आप देखेंगे, इसके मेरे को दो invoices शो कर रहे हैं और वो सारे ही match है, दोनों ही match है, okay and उसके बाद अगर मैं यहाँ और ले लेती हूँ, WK & Company यहाँ पर लेती हूँ, जैसे मैंने यहाँ पर लिया, WK लिया तो आप देखेंगे, WK & Company का एक invoice है जो match नहीं हुआ है, यह मेरी एक file बन चुकी है WK & Company की, मैं especially इसको भी export कर सकते हूँ, Excel की sheet पर, and WK & Company को मैं mail कर सकते हूँ, उनको पुरा record भेज सकते हूँ, कि भई आपका यह invoice है, जो आपका match नहीं हुआ है, GST Portal से या फिर books of record में नहीं है, कुछ भी जो भी उसमें आपको changes करने हैं, जो आपको आगे forward करना है, वो आप यहाँ पर export करके कर सकते हैं, okay, तो यह एक software है, जिसमें आपको बहुत ज़्यादा help करेगा, and reconciliation तो देखिए, बहुत ही जल्दी कर देता है, आपको किसी भी party wise अगर बनाना है, party wise आपको details बेटनी है, या फिर आपको reconciliation, सबसे बड़ा काम तो यह होता है, कि reconciliation करना है, तो यह आपको software बहुत ज़्यादा help करेगा, and यह जो company है, MTS solution company, यह company आपको complete solution प्रोवाइड करेगी for one year, अगर आप यह software लेते हैं, and यह आपके हमेशा काम ही आने वाला software है, तो अगर कोई भी accountants इस video को देख रहे हैं, यह कोई भी और जो यह काम करते हैं, क्योंकि GST का काम तो कोई भी person अपने घर से भी करता ही है, उनके clients घर भी होते हैं, work from home भी करते हैं, या फिर आप मुझे WhatsApp करते हैं, coupon code तो आपको 10% discount भी मिल जाएगा, and अगर आपको पहले कोई भी queries हैं, and आपको वो sort out करने हैं, तो उसके लिए भी आप call कर सकते हैं, and WhatsApp कर सकते हैं, coupon code डालके, and जो भी queries हैं, demo आपको complete मिलता है, and उसके बाद ही आप डिसाइड कर सकते हैं, आपकी जो भी queries होंगी, जैसा भी आपका data होगा, वो आप एक बार अपने demo version पर यूज करके देखेंगे, and then आप उसके लिए new software है, वो आप ले सकते हैं, I think मैं जो आप तक solution पहुँचाना चाहते थी, वो मैंने कोशिश की है, पहुचाने की, and कोई भी अगर आपको doubt होता है, तो आप मुझसे पूच सकते हैं, Thank you, thank you so much for watching this video,